दोस्तों क्वालिटी टेक वीडियो के लिए रेड़ सब्सक्राइब को टेप करके ग्रे कर दीजिए और बेल आइकन प्रेस करके इस मेमले में सामिल हो जाएए दोस्तों यह है एमाजन फैर टीविस्टिक सेकेंड जेनरेशन का जोकी लेटेस्ट है और इसमें हम जीओ टीवी इंस्टेल करके देखेंगे फाइप इजी स्टेब में इससे पहले मैं इसका एक उन्बॉक्सिंग और कनेक्शन गाइड वाला वीडियो बनाया हूँ जिसका कि यहां पर है आप जाके देख सकते हैं अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो शेयर लाइक सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मद भूलेगा इससे मुझे होसला मिलेगा आपको पहले फायर टीविस्टिक को इंटरनेट के साथ कनेक्ट करना है उसके लिए आपको जाना है सेटिंग में वहां पर आपको नेटवर्क एक अफ़सन मिलेगा, वहां पर आप अपने वाई-फाय नेटवर्क जो घर का है उसके साथ पहले लिए नेक्स्ट दयब मैं आपको यहां पर सिल्क प्रोजर करना है इसके लिए आप सर्च में जाईए वहाँ पे सिल्क ब्रोजर टाइप करके सिल्क ब्रोजर को डाउनलोड कर लीजिए आपको यहाँ पे Google का कोई ब्रोजर नहीं मिलेगा यह इसलिए क्योंकि Chromecast के साथ इसका पंगा चल रहा है डाउनलोड करने के बाद इंस्टल कर लीजिए इंस्टल करने के बाद open कीजिए और यहाँ पे जो 다음 condition है उसको accept कर लीजिए और home प्रेस करके home में आजाएए 3rd step में हम इंस्टल करेंगे और एक थारफ़ाटे सब्थियर yes file explorer इसके लिए फिर से आप वही सर्च में जाएए और Yes, File Explorer टाइप करके उसको डाउनलोड कर लीजिए अभी इसको इंस्टल कर लीजिए लेकिन आप देखेंगे उसके तुरंद बात ही सहथ आपको अपडेट्स के लिए बोल सकता है लेकिन आपको अपडेट नहीं करना है आप कैंसल करके होम बटम प्रेस करके रिमोट में फिर से होम में आ जाएए फोर्थ स्टेब में आपको जियो टिवी जो है यहाँ पे इंस्टल करना है उसके लिए आपको वही सिल्क प्रोजर में जाना है और वहाँ पे सर्च अप्सन में गूगल.co.in को सर्च करना है मतलब गूगल का जो सर्च इंजिन है उसको ही हमको यूज करना है अभी गूगल सर्च में आपको टाइप करना है जियो टिवी एंडुएड टिवी टाइप करने के पाद सर्च इंजिन में जो पहला इंजिन मिलेगा उसमें ही आपको क्लिक करना है यहाँ पे मैं एक बात क्लियर कर दों आपको क्रस्च चेक करना है कि जियो टिवी एंडुएड टिवी 1.0.4 वाला वर्सन ही इंस्टल करना है तो अभी आप थोड़ा नीचे अगर चले जाएंगे तो वहाँ पे एक डाउनलोड का आपसन आपको मिल जाएगा अभी डाउनलोड में आप क्लिक कर लीजिए यहाँ पे आपको येस डाउनलोडर का आपसन जो है चूच करना है उसके बाद आपका जो चियो टीवी का एप है वह डाउनलोड हो जाएगा डाउनलोड होने के बाद आपको उपन फाइल करना है उपन फूल्डर नहीं करना है उपन फाइल करेंगे और इसको इंस्टल कर लेंगे जब एप इंस्टल का इंफरमेशन आपको दिख जाएगा तो डन करके आप होम बटम प्रेस करके रिमोट में होम में आ जाईए डाउनलोड तो हो गया अभी जियो टीवी के से प्ले करना है फाइनल स्टेप में जान ले दे हैं अभी फिर से सेटिंग में जाएए और वहाँ पे आपको एक एप्लिकेशन का आइकन मिलेगा एप्लिकेशन मेनू के अंदर आपको एक सब मेनू मिलेगा मेनेज इंस्टल एप्लिकेशन का वहाँ पे आपको क्लिक करना है अभी उसी मेंसे Jio TV को क्लिक कीजिए और उसके बाद एक option मिलेगा आपको launch application का उसमें क्लिक कर दीजिए वहाँ पे अलड़ी एक Jio ID आपको मिल जाएगा लेकिन वहाँ पे आपको अपना जो Jio ID और password है उसी को ही डालना है और login करना है लीजिए आपका Jio TV आप open हो गया ठीक है दोस्तों ये बहुत easy है आप अपने आप कर सकते हैं दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो like, share, subscribe जरूर कीजिए मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए खुश रहिए जैहिन